Movie time with teabag, introducing wrong turn. आज हम बात करने वाले हैं wrong turn फ्रेंचाइजी की फर्स्ट मूवी के बारे में, जो कि साल दो हज़ार तीन में रिलीज हुई एंड जिसकी I am D B rating है six point one out of ten. Movie शुरू होती है एक जंगल से, जहां हमें एक कपल दिखाए जाते हैं, हैली और रिच, जो हिल पर क्लाइंबिंग कर रहे होते हैं। रिच जल्दी क्लाइंब करके ऊपर पहुंच जाता है, हैली पीछे होती है और वो बोलती है, मेरी हेल्प करो और मुझे भी खींचो। रिच बोलता है, तुम आओ आराम से, मैं चलता हूँ। तभी एक आवाज़ आती है। हैली उसे आवाज़ देती है, पर रिच का कोई रिस्पॉन्स नहीं आता और थोड़ी देर बाद रिच ज़मीन पर गिरा हुआ दिखता है और उससे खून निकल रहा होता है। तभी कोई तेज़ी से हैली को ऊपर खींचता है, पर उसके पास एक चाकू होता है और वो अपनी रस्सी काट देती है और नीचे ज़मीन पर गिर जाती है। वो जैसे तैसे उठकर वहाँ से अपनी कार की तरफ जाती है तो वहाँ जानवर पकड़ने वाला जाल होता है, उसमें उसका पैर फंस जाता है और वो गिर जाती है। तभी उसे कोई पीछे खींच लेता है और उन दोनों की मौत हो जाती है। अब स्टोरी आगे बढ़ती है और कुछ दिनों बाद हमें एक लड़का क्रिस फ्लिन दिखाया जाता है, जो अपनी कार में होता है और दूसरे सिटी जा रहा होता है क्योंकि उसकी मीटिंग होती है और उसे वहाँ जल्द से जल्द पहुँचना होता है। वो हाईवे पर होता है। थोड़ा देर चलने के बाद रास्ते में ट्रैफिक लगा होता है। वो अपनी गाड़ी से उतरकर आगे जाता है और ट्रक वाले से पूछता है कि ट्रैफिक क्यों लगा है और कब तक खुलेगा, बट उस ट्रक वाले को भी नहीं पता होता और उसके फ़ोन पर नेटवर्क भी नहीं आ रहे होते हैं। क्रिस डिसाइड करता है, मैं यहाँ से वापस चलता हूँ और कोई रास्ता होगा जाने का। वापस आते हुए उसे एक कच्चा रोड मिलता है और वो उस पर चला जाता है। आगे पहुँचने पर उसे वहाँ एक जगह दिखती है जहाँ पर बहुत सारी बंद गाड़ियाँ होती हैं। वहाँ एक बूढ़ा आदमी भी होता है। क्रिस उससे पूछता है कि यहाँ कोई फ़ोन होगा, मुझे कॉल करना है, अर्जेंट है, बट वहाँ फ़ोन नहीं होता है। क्रिस उस आदमी से पूछता है क्या कोई दूसरा रास्ता भी है यहाँ से जाने का, पर उसे नहीं पता होता। लेकिन साइड में वहाँ एक मैप लगा होता है। उस मैप में एक रास्ता होता है जो जंगल से निकल कर जाता है। क्रिस अपनी गाड़ी में बैठकर यहाँ से निकल जाता है। आगे पहुँचते ही उसे दो रास्ते दिखते हैं और लेफ्ट टर्न लेके वो आगे निकल जाता है। वो अपनी गाड़ी में गाने का साउंड तेज कर देता है। तभी उसे रास्ते में एक जानवर मरा हुआ दिखता है। वो उसकी तरफ देखता है। तभी उसकी गाड़ी जाकर सामने खड़ी एक गाड़ी से टकरा जाती है। दरअसल उस रोड से एक फ्रेंड्स का ग्रुप भी जा रहा होता है, पर रास्ते में जानवर पकड़ने वाला जाल होता है जिससे उन लोग की गाड़ी का टायर पंचर हो जाता है। क्रिस अपनी गाड़ी से उतरता है और अब वो फ्रेंड्स का ग्रुप भी आ जाता है। फ्रेंड्स के ग्रुप में पांच लोग होते हैं, फ्रेंसिन, इवान, स्कॉट, कार्ली और जेसी।
ये सभी लोग क्रिस से पूछते हैं, क्या तुम ठीक हो, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? क्रिस बोलता है, मैं ठीक हूँ, पर तुमने अपनी गाड़ी रास्ते में क्यों खड़ी की है? तो वो उसे बताते हैं कि हमारी गाड़ी का टायर खराब हो गया था। अब वो सब डिसाइड करते हैं कि हम थोड़ा आगे जाके देखते हैं, शायद हमें कुछ मदद मिल जाए। पर इवान और फ्रैंसी नहीं जाते, वो दोनों यहीं गाड़ी के पास रुकते हैं। थोड़ा दूर चलने के बाद रास्ते में उन्हें कुछ टायर जले हुए दिखते हैं। उनको लगता है यहाँ कोई इंसान है, तो वो हेल्प के लिए आवाज़ देते हैं, पर वहाँ कोई नहीं होता है। दूसरी ओर फ्रैंसिन एंड इवान अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं। वहीं क्रिस और बाकी सब थोड़ा आगे जाते हैं और वहाँ उन्हें एक घर दिखता है जहाँ बहुत सारी खराब गाड़ियाँ होती हैं। दूसरी ओर इवान और फ्रैंसिन गाड़ी में कुछ खाने के लिए ढूंढते हैं। तभी थोड़ी देर बाद फ्रैंसिन को इवान की आवाज़ नहीं आती। वो गाड़ी से बाहर आकर उसे देखती है, पर वो नहीं दिखता। रोड के किनारे उसका जूता होता है। फ्रैंसिन उस जूते के पास जाती है तो वहाँ इवान का कान कटा हुआ होता है। वो बहुत डर जाती है और वापस गाड़ी की ओर आती है, पर उसे भी वहाँ कोई पकड़ लेता है और उसकी भी मौत हो जाती है। वहीं क्रिस और बाकी सब उस घर के बाहर होते हैं और आवाज़ लगाते हैं, पर कोई नहीं आता। तो वो अंदर जाते हैं। घर के अंदर बहुत सी चीज़ें होती हैं, गाड़ियों की चाबियाँ, बैग्स, चश्मे और बहुत कुछ। ये सब देखकर उन लोगों को अजीब लगता है। कार्ली को वॉशरूम जाना होता है, वो वॉशरूम ढूंढती है और वो उसे मिल जाता है। वो अंदर जाती है तो वहाँ एक कांच के बॉक्स में इंसानों के दांत होते हैं और बाथटब में एक इंसान का हाथ होता है। दूसरी ओर क्रिस को फ्रिज दिखता है। वो उसे खोलता है तो उसमें इंसानों के बॉडी पार्ट्स रखे होते हैं। वो अब सबको बोलता है, इस घर से बाहर निकलो, ये जगह सही नहीं है। पर तभी वहाँ एक गाड़ी आती है। गाड़ी में तीन लोग होते हैं और वो इंसान नहीं, इंसानों को खाने वाले राक्षस होते हैं। वो चारों लोग उस घर में छुप जाते हैं। तभी एक राक्षस गाड़ी में से फ्रैंसिन की बॉडी लाता है और नीचे पटक देता है। पलंग के नीचे क्रिस और जेसी होते हैं। जेसी ये देखकर बहुत रोती है। राक्षस फ्रैंसिन के टुकड़े कर देते हैं। अब थोड़ा टाइम निकलता है और राक्षस सो जाते हैं और अब क्रिस, जेसी, स्कॉट और कार्ली यहाँ से निकलते हैं। पर निकलते टाइम उन्हें एक राक्षस देख लेता है और वो सब अब यहाँ से भागते हैं। वहीं वो राक्षस भी अपनी गाड़ी में बैठकर उन लोगों को पकड़ने निकल जाते हैं। भागते भागते क्रिस, जेसी, स्कॉट और कार्ली एक जगह पहुंचते हैं। यहाँ बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ होती हैं और लोगों के सामान भी होते हैं। अब वो समझ जाते हैं कि जो भी लोग इस रास्ते से निकलते हैं ये उन सभी को मार देते हैं। तभी यहाँ वो तीनों राक्षस भी आ जाते हैं। ये चारों फ्रेंड्स डिसाइड करते हैं हम में से एक इनका रास्ता भटकाएगा और बाकी सब इनकी गाड़ी में बैठ जाएंगे। क्रिस उन राक्षसों को आवाज़ लगाता है पर वो उसे गोली मारकर जख्मी कर देते हैं।
ये देखकर स्कॉट चिल्लाता है और वो राक्षस क्रिस को छोड़कर स्कॉट की तरफ चले जाते हैं। अब जेसी और कार्ली क्रिस को उठाकर उन राक्षसों की गाड़ी में ले जाती हैं और वो अब सब यहाँ से निकल जाते हैं स्कॉट की ओर। स्कॉट जंगल में दौड़ रहा होता है। अब वो स्कॉट तक पहुंचते हैं और उसे आवाज़ देते हैं। स्कॉट उन्हें देख लेता है, पर जैसे ही वो इन लोगों के पास आ रहा होता है वो राक्षस तीर से स्कॉट पर वार करते हैं और उसकी मौत हो जाती है। कार्ली बहुत रोती है क्योंकि स्कॉट उसका बॉयफ्रेंड होता है। अब जैसी क्रिस और कार्ली गाड़ी से आगे निकल जाते हैं। आगे रास्ते में पेड़ गिरा हुआ होता है और अब वो यहाँ से पैदल जाते हैं। जंगल में भटकते हुए उन्हें शाम हो जाती है और वो एक वॉच टावर के पास पहुंचते हैं। उन्हें लगता है ऊपर शायद हमें कोई फ़ोन या रेडियो मिल जाए, तो वो ऊपर जाते हैं। ऊपर से वो देखते हैं तो दूर दूर तक जंगल ही होता है। कार्ली को वहाँ एक रेडियो मिलता है। वो उसे चालू करके पुलिस से बात करने का ट्राई करते हैं, पर उन्हें यह नहीं पता होता कि हम किस जगह हैं। और वो राक्षस भी इन्हें ढूंढते ढूंढते यहाँ आ जाते हैं। उन राक्षसों को रेडियो की आवाज़ आती है और वो लोग अब वॉच टावर के ऊपर आते हैं। जेसी और क्रिस टावर के गेट पर एक बॉक्स लगा देते हैं जिससे कि वो राक्षस ऊपर नहीं आ पाए। कुछ देर गेट ठोकने के बाद सब शांत हो जाता है। इन्हें लगता है कि वो राक्षस चले गए, पर ऐसा नहीं होता। वो राक्षस वॉच टावर में आग लगा देते हैं। क्रिस वॉच टावर की खिड़की तोड़ देता है और बोलता है, हमें यहाँ से नीचे कूदना होगा। अब एक एक करके सब नीचे कूद जाते हैं। वॉच टावर के आसपास बहुत बड़े बड़े पेड़ होते हैं, तो वो सब उन पेड़ों पर ही कूदते हैं। पर राक्षसों को पता चल जाता है कि वो लोग यहाँ से कूद गए हैं। अब उनमें से एक राक्षस पेड़ पर चढ़ता है उन लोगों को पकड़ने के लिए। क्रिस सबको बोलता है कि धीरे धीरे आगे बढ़ते रहो। क्रिस आगे होता है, फिर जेसी और कार्ली। कार्ली भी आगे बढ़ती है, पर वो इन दोनों से पीछे होती है। राक्षस उसे पकड़ लेता है और उसके मुंह पर कुल्हाड़ी मारता है, जिससे कार्ली की मौत हो जाती है। जेसी बहुत रोती है, पर क्रिस उसे आगे बढ़ने को बोलता है और अब वो दोनों एक झरने पर पहुंच जाते हैं। वहां वो आराम करते हैं और सुबह हो जाती है। क्रिस और जेसी यहाँ से निकलते हैं और आगे चलने के बाद उन्हें रोड दिखता है। वो दोनों खुश होते हैं, पर तभी दूर से एक कुल्हाड़ी उनकी तरफ आती है। वो राक्षस जेसी को पकड़ लेते हैं। जेसी को बचाते हुए क्रिस नीचे गिर जाता है और उसे रोड में एक पुलिस की गाड़ी आती दिखती है। वो उसे रोकता है और बताता है कि उन लोगों ने सभी को मार दिया, पर पुलिस वाला कुछ समझ पाता उसके पहले ही वो राक्षस उसे तीर से मार देते हैं। क्रिस अब रोड के दूसरी तरफ चला जाता है। वो राक्षस आता है, क्रिस उसे नहीं दिखता, तो वो पुलिस वाले की बॉडी उसी की कार में डालता है और उसे अपने घर की ओर ले जाता है। क्रिस गाड़ी के नीचे होता है और वो साथ ही उन राक्षसों के घर जाता है।
क्योंकि उन्होंने जेसी को पकड़ लिया था। जेसी के हाथ पैर बंधे होते हैं। अब वो राक्षस उस पुलिस वाले की बॉडी लेकर अंदर जाता है। वहीं क्रिस गाड़ी चालू करता है और फुल स्पीड में गाड़ी घर के अंदर ठोक देता है, जिससे वो राक्षस थोड़ा जख्मी हो जाता है। वहाँ दूसरा राक्षस भी होता है, पर क्रिस उसके गले में तार बांधकर उसको भी जख्मी कर देता है और जेसी के हाथ पैर खोल देता है। वो दोनों घर से बाहर निकलते हैं, तभी वो राक्षस भी उड़ जाते हैं। पर क्रिस ने जो गाड़ी घर के अंदर ठोकी थी उसमें एक पेट्रोल का टैंक भी होता है। क्रिस उस टैंक पर गोली मारता है और पूरा घर फट जाता है। अब सीन चेंज होता है और हमें क्रिस और जेसी इस जंगल से बाहर निकलते हुए दिखाई देते हैं। वो दोनों बच जाते हैं और दोनों वहीं जाते हैं जहां मूवी के शुरुआत में क्रिस गया था फोन ढूंढते हुए। उसने जहां मैप देखा था। क्रिस गाड़ी से उतरता है और उस मैप को वहां से फाड़ देता है और दोनों यहां से निकल जाते हैं। और इस मूवी का दी एंड। आखिर में हमें दिखाया जाता है एक पुलिस वाला उसी घर में जाता है जिसमें जेसी और क्रिस ने आग लगाई थी। वहां पुलिस वाले के पीछे वही राक्षस होता है, वो पुलिस वाले को मार देता है और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। अगर आप इस मूवी का सेकंड पार्ट चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Signing out.